हेलो my friends, आप सभी का मेरे YouTube channel SUMAN'S DELICIOUS KITCHEN में स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए sarsonkasaag बनाने की recipe लेकर आई हूँ। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर methi ली है, बिल्कुल हरी भरी methi है ये हमारी। तो इसे हम साफ़ कर लेते हैं। methi थोड़ी कड़वी होती है तो इस बात का हमें ध्यान रखना होगा कि हमें इसे थोड़ा कम ही डालना होगा saag में, बाकी चीज़ों के अकॉर्डिंग थोड़ा इसे कम लेना होगा। और यहाँ पर हमारे पास है सरसों, जिसे हम अच्छे से साफ़ करके धो लेंगे और बारीक काट लेंगे। और ये हमने थोड़ा palak लिया है, इसे भी हम अच्छे से धोकर साफ़ कर लेंगे और बारीक काट लेंगे। और यहाँ पर हमारे पास थोड़ा बथुआ है, जिसको हम अच्छे से धोकर साफ़ कर लेंगे और बारीक काट देंगे। मैं आपको methi को एक बार साफ़ करके दिखा देती हूँ। हमें इसके डंठल को निकाल देना होगा और हमें इसके सिर्फ पत्तों को ही लेना होगा और इस तरह से हम सारी methi साफ़ करके रख लेंगे। बाकी सारी चीज़ों को हम इसी तरीके से साफ़ कर लेंगे। उनकी डंठल को, उनकी डंडियों को हम अलग कर देंगे और सिर्फ उनके पत्तों को यूज़ करेंगे। और सारे saag को इस तरीके से साफ़ करके हम धो लेंगे अच्छे से और फिर उसे बारीक काट लेंगे। और हमने यहाँ पर इसे धोकर और बारीक काट लिया है। अब बारी आती है saag को उबालने की, तो उसके लिए हम इसे कुकर में डाल देते हैं। हमें इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि saag के पत्तों में बहुत ज़्यादा पानी होता है, जो हमें saag के उबलने के बाद दिखाई देता है। अब मैं इसमें सात से आठ हरी मिर्च डाल देती हूँ। ये थोड़ी कम तीखी वाली ली है मैंने, आपके पास ज़्यादा तीखी हो तो आप कम डाल सकते हैं। और यहाँ मैंने स्वाद अनुसार नमक डाला है थोड़ा। अब हम बाकी के saag को भी कुकर के अंदर डाल देते हैं। अब हम कुकर का ढक्कन लगा देते हैं और अब हमें दो सीटी लेकर आनी होगी और उसके बाद हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। दो सीटी आ गई है। अब हम अपने saag को देख लेते हैं। हमारा saag बहुत सॉफ्ट हो गया है और देखिए हमने इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डाला था और इसमें कितना सारा पानी हो गया है, क्योंकि saag के पत्तों में बहुत ज़्यादा पानी होता है, जिसकी वजह से ये अब बहुत सारा पानी आ गया है इसमें। अब मैं यहाँ पर एक मिक्सर जार ले रही हूँ, जिसमें हम अपने saag को डाल देंगे और इसे हम पीस लेंगे बारीक।
और अब हमें इसमें मक्की का आटा डालना होगा, जिससे हमारे साग में एक बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और इससे हमारे साग में बहुत अच्छी बाइंडिंग आ जाती है। और इसे हम इसी तरीके से सारे साग को पीस कर हम रख लेंगे। अब हमें यहाँ पर चाहिए 10 से 15 लहसुन की कलियाँ, थोड़ी मिर्ची, एक टुकड़ा अदरक का और चार टमाटर। अब हम इन सब चीज़ों को मिक्सी में पीस लेते हैं। मैं इसका बारीक पेस्ट बना लेती हूँ और इसका तड़का हमें साग में लगाना है। मैं यहाँ पर प्याज का यूज़ नहीं कर रही हूँ, आप चाहें तो प्याज का तड़का भी लगा सकते हैं इसमें साथ में। अब मैंने गैस पर कुकर को रख दिया है। इसमें अब हम दो से तीन बड़े चम्मच ऑयल डाल देते हैं। इसे गर्म होने के बाद हम इसमें जीरा डाल देते हैं। जैसे ही हमारा जीरा भुनने लगेगा, जीरे के चटकने की आवाज़ आने लगेगी, तब हम इसमें हींग को डाल देंगे और इन्हें अच्छे से भून लेंगे। देखिए, हमने सारे साग का पेस्ट बनाकर रख लिया है और यहाँ पर हमने टमाटर, हरी मिर्च, अदरक और लहसुन का भी पेस्ट बनाकर रख लिया है। हमारा जीरा और हींग भी अच्छे से भुन गए हैं। अब हम ये टमाटर वाला पेस्ट डाल देते हैं और इसे अच्छे से भून लेते हैं। हमें इसे लगभग पाँच मिनट तक भूनना होगा। हमें इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल देना होगा, जिससे हमारा मसाला और अच्छे से कुक हो जाए। पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इसके अंदर हमारे साग का पेस्ट डाल देते हैं। अब हम सारे साग को अच्छे से मिलाते हुए, भूनते हुए डाल देते हैं। और अगर आपको साग थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो इसी स्टेज में आप इसमें पानी भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी डाला है अभी साग में। ये देखिए, इसी बर्तन में हमने पानी डाला था। अब हम इसे अच्छे से भून लेते हैं। अब हमें इस साग को लो फ्लेम पर कुक करना होगा और इसी टाइम हमें साग में दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर और नमक स्वाद अनुसार डालना होगा। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे लो फ्लेम पर ढक कर बॉईल होने देते हैं, क्योंकि अब हमारा साग बहुत ज़्यादा छींटे देने वाला है, तो इसे ढक कर पकाएं। और जब तक हम इसे पकाते हैं तब तक हमें इसका छौंक तैयार कर लेना होगा। उसके लिए हम एक पैन में तीन से चार बड़े चम्मच देसी घी डालते हैं और उसे गर्म करते हैं। उसमें हमने थोड़ा सा जीरा डाल लिया है, इसे भुनने देते हैं। आपको साग को देसी घी में ही छौंकना चाहिए, क्योंकि ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अगर आपको घी ज़्यादा पसंद ना हो तो आप इसकी जगह ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, जिससे हमारे छौंक में बहुत अच्छा कलर आएगा। और अब हम चार से पाँच लाल मिर्च, साबुत लाल मिर्च को भून लेते हैं। इसे हमें पंद्रह से बीस सेकंड के लिए थोड़ा सा भूनना है और फिर हमारा छौंक तैयार है। और फिर हमें इसे साग में डाल देना होगा ऊपर से। अब हमारा छौंक लगभग तैयार है। अब हम गैस ऑफ़ कर देते हैं और हमारे साग के अंदर इस छौंक को डाल देते हैं। अब हमारा साग एकदम रेडी है तो अब हम मक्की की रोटी बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हमने मक्की का आटा पहले से करके रखा था। अब हम इसकी एक लोई बना लेते हैं। हमें इसकी थोड़ी मोटी साइज़ की लोई बनानी होगी क्योंकि ये गेहूँ के आटे की तरह फैलता नहीं है मक्की का आटा, इसीलिए हमें इसकी मोटी सी लोई बनाकर उसे आराम से बेलने की कोशिश करनी होगी सूखा आटा लगा के, क्योंकि ये बहुत जल्दी फट भी सकता है। तो हमें बहुत ध्यान से इसे आराम से बेलना होगा और ज़्यादा आटा लेने से हमारी रोटी बिल्कुल भी टूटेगी नहीं और फटाफट बन जाएगी। हमने रोटी को बेल लिया है, अब हम इसे तवे पर डाल देते हैं। तवे को मैंने पहले से ही गर्म कर लिया था। अब हमें इस रोटी को पलट देना होगा। ये एक साइड से कुक हो गई है, अब हमें इसे दूसरी साइड से भी कुक करना होगा। मक्की के आटे की रोटी बनाने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है एज़ कंपेयर टू गेहूँ के आटे की रोटी, क्योंकि वो फटाफट बन जाती है और इसे सिकने में थोड़ा टाइम लगता है। अब हमारी रोटी काफ़ी हद तक सिक गई है, इसे अब हम नीचे गैस पर सेक लेते हैं। मक्की के आटे की रोटी सेकने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि हमारी रोटी कच्ची ना रह जाए, इसीलिए आप इसे थोड़े आराम से सेकिएगा। अब हमारी रोटी सिक गई है, अब हम इसे गैस पर से उतार लेते हैं। और हमने दूसरी रोटी भी तवे पर पहले ही डाल दी थी और ये भी सिकने वाली है अब हमारी रोटी। अब हमारी दोनों रोटी सिक कर तैयार हैं। अब हम उस पर अच्छे से बहुत सारा घी लगा लेते हैं। इससे हमारी मक्की की रोटी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर आप घी नहीं लगाना चाहते हैं तो आप इस पर फ्रेश मलाई या फिर बटर भी लगा सकते हैं। अब हम अपने साग को सर्व करते हैं। अब आप साग और मक्की की रोटी को बहुत सारे घी के साथ सर्व कर सकते हैं और घी से बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है। अगर आप साग में घी नहीं डालना चाहते तो आप इसमें मक्खन डालकर भी इसका टेस्ट बढ़ा सकते हैं। तो देर किस बात की, आप भी घर में sarsonkasaag और मक्की की रोटी बनाइए और एंजॉय कीजिए। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आई हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।